India is a country with rich folklore and music और हमारा जो फोक म्यूजिक है वो देश के कोने कोने में ऐसा बसा है कि जादू इसका ऐसा है कि भले भाषा हमको समझ ना आए लेकिन वो दिल तक जरूर उतर जाता है। और इसी जादू से रूबरू कराने के लिए एक बहुत ही कमाल का reality show, singing based reality show आ रहा है, भारत का अमृत कलश, जिसके प्रोड्यूसर Pavan Malu हमारे साथ है, जिनकी एक बहुत ही बेहतरीन सीरीज एपिकॉन में अभी आई है वीडियो कैम स्कैम, जिसको बहुत अच्छे अच्छे रिव्यूज मिल रहे हैं। तो इन दोनों से रिलेटेड और पवन के आगे के काम से रिलेटेड ढेर सारी बातें इनसे होंगी, लेकिन सबसे पहले पवन, बहुत बहुत स्वागत आपका Punjab Kesari Navodaya Times.
Thank you so much, thank you so much.
So, uh, should I say touchwood, touchwood, a good start to 2024?
Yeah yeah absolutely, बहुत ही uh, बढ़िया स्टार्ट है 2024 के लिए। और uh, सब कुछ एक साल से प्लान हो रहा था, तो 23 हमने पूरी uh, वही preparations and you know making में लगा दिया। एंड थैंकफुली 24 शुरू होते ही एक सीरीज आ गई। अभी नेक्स्ट मंथ हमारा फोक सिंगिंग शो जो है वो भी आने वाला है। Uh, so yeah, it's a good beginning and uh, hopefully this gets us more work and more uh, more work in future.
Right, amen to that. तो पहले वीडियो कैम स्कैम की बात करते हैं। uh, अच्छा रिव्यू आ रहा है, बट टेल मी, ये जो रिस्पॉन्स मिल रहा है, वाज it as जैसा आपने एक्सपेक्ट किया था?
जी। एक्चुअली uh, क्या है ना, जब आप पहली बार कोई सीरीज बनाते हैं, पहली बार कोई चीज बनाते हैं, तो उसके लिए आपके मन में थोड़ा शेकी सा होता है हर चीज की कैसा होगा, पता नहीं लोग कैसे रिएक्ट करेंगे। तो एक्सपेक्टेशंस बहुत लो होती हैं हमेशा, क्योंकि हाई एक्सपेक्टेशन से हमेशा हम let down होते हैं।
अच्छा,
तो हम थोड़े से प्रैक्टिकली जीने वाले लोग हैं, तो मुझे ऐसा लगा था कि बस लोग देख लें एंड you know कुछ एक रिस्पॉन्स आ जाए, but the response that we are getting is very good. Friends, family, relatives and हमारे जो एक्टर्स हैं, रजनीश, अमृता, इन सब लोगों से जो मिल रहा है रिस्पॉन्स, इनके फैन बेसिस से, इवन हमारा जो प्लेटफॉर्म है एपिकॉन, उनके थ्रू जो मिल रहा है, it's very good compare to what we had thought. And because ये सीरीज है, ये वर्ड ऑफ माउथ से ग्रो होती है एंड सब्जेक्ट uh, ऐसा है, तो उसकी वजह से थोड़ा धीरे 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 it's growing better and better and we are very happy with the response. It it will grow.
right, Right, it it should grow क्योंकि as you said the subject is very very sensitive, because बहुत सारे स्कैम्स हैं, ऑनलाइन फ्रॉड्स हैं जिनके बारे में लोग खुलकर बात करते हैं।
Yes.
Unfortunately sextortion happens to be one of those frauds जो बहुत बहुत ज्यादा हो रहा है, लेकिन बात जिसके बारे में बहुत कम हो रही है।
Yes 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 basically क्या होता है ना कि जैसे जमतारा जब आया था दो तीन साल चार साल पहले, तब क्या हुआ, फोन के मैसेजेस के, फ्रॉड ओटीपीज के बहुत सारे स्कैम्स आने लगे थे और वो बहुत सारे लोगों का हर किसी के साथ हो जाता था।
राइट,
तो तब लोगों को उसकी ग्रेविटी आई जब एक्चुअली वो बहुत बड़ा हो गया।
With sextortion ये और बहुत ज्यादा बड़ा होने वाला है, लेकिन अभी भी ये बहुत छोटे स्टेज पर है, because ये अभी तक हर घर में नहीं घुसा है। जो ओटीपी वाला स्कैम था वो हर घर में घुस चुका है ऑलरेडी। ये सेक्सटॉर्शन वाला स्कैम ऐसा है कि पहले तो लोगों को क्या होता था ना, थोड़ी सी अकेलापन महसूस करना, या you know men used to feel के यार मेरे साथ बात करने वाला कोई नहीं है। तो हम जब इन टॉपिक्स पर रिसर्च करते हैं, कर रहे थे लास्ट टाइम जब मैं कर रहा था, तो मैंने रियलाइज किया कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, कोई क्यों फंस जाता है इस पूरे स्कैम के अंदर या इन बातों के अंदर, इसकी जब वो अकेला फील कर रहा है, दिन भर से थक के आता है। बहुत सारे लोग, you know, people like our cab driver, security guards, rickshaw चालक, ये सब जो लोग हैं, और बहुत सारे बैचलर्स जो अकेले रह रहे हैं किसी और शहर में, जिनके साथ ना पेरेंट्स के अलावा कोई बात करने के लिए है नहीं, they need a companion, फिर वो कंपेनियन नहीं मिलता है तो they look for these kind of things.
Hmm.
जैसे आजकल बहुत सारी Twitter बम्बल टम्बल टाइप की चीजें बहुत सारी हो गई, लेकिन कुछ कुछ लोग हैं जिनको वहां पे भी कुछ नहीं मिलता है, तो then they look forward for these things.
<laughs> Right.
और जब कोई एक लड़की सामने से आकर आपसे प्यार से बात करने लग जाती है तो आपको लगता है यार ये तो मुझे इंपॉर्टेंस दे रही है, और अगर ये मुझे इंपॉर्टेंस दे रही है तो मैं इसके साथ थोड़ी और बात कर लेता हूँ। एंड they are charmers, जो कैमरा के जो कैमरा के उस तरफ है, they are charmers, उनकी बातों में फिर हम फंस जाते हैं, फिर वो धीरे धीरे आपको जो बोलती है आपको करने लग जाते हो, बट उस, उस मोमेंट में ना आपको और कुछ नहीं सूझ रहा होता है, आप कर जाते हो और वो उसका फायदा उठा लेते हैं।
हाँ, करेक्ट.
एंड ये चीज पहले उन लोगों को टारगेट की जा रही थी जिन्हें नीड है बात करने की, अकेलापन दूर करने की। फिर जब लोगों को अवेयरनेस बढ़ने लगी तो उन्होंने इस तरह की चीजें क्रिएट करनी शुरू कर दी कि आपको जबरदस्ती एक लिंक पर क्लिक करा देंगे और सामने एक लड़की जबरदस्ती आपके सामने आ जाएगी। वो स्कैम और बढ़कर ऐसा हो गया कि अब आपका सिर्फ चेहरा ले रहे हैं और उसको मॉर्फ करके किसी और चीजों के साथ जोड़ दे रहे हैं, जो डीप फेक नाम का कॉन्सेप्ट अभी आया है कुछ दिन पहले। ये स्टोरी हमने आठ महीने पहले लिखी थी, लेकिन तब हम इन सब चीजों पर रिसर्च कर रहे थे because तब ये बहुत छोटी थी, अब ये चीजें बड़ी हो गई है।
Hmm.
That's how this scam has become. And ये इससे सबने बचना बहुत जरूरी है। इसके ऊपर बहुत सारे न्यूज़पेपर्स में इसके पहले आर्टिकल्स भी आए हुए हैं, लेकिन because क्या ना, जब तक विजुअल मीडियम पे आंखों के सामने कुछ चीज नहीं आती ना, हमें शायद भरोसा नहीं होता है। That's Why हमें ऐसा लग रहा था इस चीज से एक सोशल अवेयरनेस होना बहुत जरूरी है।
Correct.
It should, people should be very careful about clicking on any link.
Hmm.
ये एक रुपए में शॉपिंग, दस रुपए का डिस्काउंट, दस परसेंट डिस्काउंट, पचास परसेंट डिस्काउंट, ये झांसा है, ये आपको गलत रास्ते पर ले जाता है और फिर हम फंस जाते हैं। तो ये चीजों को बढ़ावा देने के लिए हमने ये एक ओवरऑल, अ, शो भी बनाया था, और एंटरटेनमेंट के बिना उसकी वैल्यू कम हो जाती है, इसके लिए फिर उसको एक फिक्शनल सीरीज के अंदर हमने क्राफ्ट कर दिया।
Correct. Correct. But Pavan, you know, obviously जिस तरह से हम बात कर रहे हैं about the gravity of this, स्कैम जो इतना है और इतना डीप रूटेड है जैसे आपकी रिसर्च से आपको पता चला। But a lot of Indians right now जब तक होता है ना खुद पे बीत नहीं जाती तब तक हमें पता नहीं चलता।
ji.
और ये इस तरह का स्कैम है जिसके बारे में हम इसमें इन्वॉल्व हैं शायद हम किसी को बताएँगे भी नहीं। But you think with the series एक आई ओपनर एटलीस्ट होगा for people to be cautious
नहीं। That is the idea because इस कहानी में सबसे बड़ा जो एलिमेंट है वो वही है कि ये एक पुलिस ऑफिसर के साथ में हो जाता है। तो हम कह रहे हैं कि अगर ये पुलिस ऑफिसर के साथ हो सकता है तो ये किसी के भी साथ हो सकता है।
हम्म।
और हम एज अ पर्सन जिस भी ज्यादा करके मेल्स के साथ ही हो रहा है तो हम ना डर जाते हैं कि मैं किसी को कैसे बताऊं। पहले तो शर्म वाली बात, दूसरी बात अगर मेरी गलती नहीं भी है, मेरा वीडियो मॉर्फ कर दिया गया, कर दिया गया है, तो भी जब तक मैं लोगों को एक्सप्लेन करने जाऊंगा तब तक पूरे मार्केट में बात फैल चुकी होगी। फिर मेरा इमेज, मेरी फैमिली, मेरे बच्चे, मेरे पेरेंट्स, मेरे रिलेटिव्स, इन सबका जो मेंटल प्रेशर हो जाता है ना, उसके वजह से people tend to commit suicide also, because नहीं झेला जाता है कि अब मेरी इतनी इमेज थी, मैं एक बहुत बड़ा बिजनेसमैन था, मैं एक पुलिस वाला था, मैं एक लॉयर था, मेरा बहुत नाम था, लेकिन किसी एक स्टूपिड मिस्टेक की वजह से आज मेरा ऐसा हो गया।
हाँ। हम्म।
Then they keep blackmailing you. लोगों ने लाखों लाखों रुपए रैंसम में दे दिए और उसके बाद में भी जब ब्लैकमेलर चुप नहीं हुआ ना, तो फिर they took the wrong step. और इसके बहुत सारे मतलब, अ, सर्टिफाइड आर्टिकल्स हैं, ऐसा भी नहीं कि हम अपने मन से बोल रहे हैं, बहुत सारे न्यूज़पेपर से ही मिली हुई इंफॉर्मेशन है जिसको यूज करके हमने एक स्टोरी बुनी है।
राइट। हम्म हम्म।
तो सबसे बड़ा टेंशन होता है, प्रेशर आता है जब आपकी पर्सनल इमेज पे बात आ जाती है। और एक्सप्लेन करने के लिए आजकल टाइम ही नहीं बचा।
राइट।
एक पंद्रह सेकंड की न्यूज बाहर गई तो वो वाइल्ड फायर के जैसे फैलेगी, स्पेशली अगर आप एक नोन लोग हो, गवर्नमेंट सर्वेंट हो, लॉयर्स, पुलिसमैन, एक्टर्स, इन सब की बात तो यूं फैल जाती है। तो जब तक आप उसको रिपेयर करने जाओ, the damage is done.
Right.
ये सारी चीजों के लिए ही अवेयरनेस है कि you will have to come out, आपको आके बोलना ही पड़ेगा, आपको आके पुलिस में जाके कम, अ, इन्फॉर्म करना पड़ेगा, you will have to seek help. आप इनिशियल स्टेजेस पे अगर हेल्प ले लोगे ना तो शायद उस वक्त आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होगी, लेकिन ये बात आगे नहीं बढ़ेगी।
हम्म।
स्कैमर्स आपको, वो आपके डर का फायदा उठा रहे हैं, तो वो, वो चीज को हमें कंट्रोल करना है कुछ भी करके और आगे आके बोलना है। We have to speak to, and अगर हमारे फैमिली में किसी के साथ हो रहा है तो the family members also need to be very conscious कि ये क्यों ऐसे बिहेव कर रहा है। They need to ask that person कि आपको क्या हो गया है, क्योंकि समटाइम्स मैं खुद से ना बोलूं लेकिन शायद आप मुझे पूछो तो मैं फूट जाऊं आपके सामने।
Right.
ये चीजें भी थोड़ी सी है, तो ये सोशल अवेयरनेस बहुत हेल्प करेगी।
करेक्ट। अच्छा, आपने जब डिसाइड किया that you will make a series on it, तो आपने इस डीप लेवल की रिसर्च की है जिसके बारे में हम अभी बात कर रहे हैं, बट इस पे सीरीज बनाई जाए का आइडिया वो कहाँ से दिमाग में आया, कैसे आया?
हाँ, वो एक जर्म ऐसे ही था। We were actually, uh, हम जिस प्लेटफॉर्म के साथ डील कर रहे हैं उन प्लेटफॉर्म ने हमको बोला था कि आप कुछ शोज हमारे लिए पिच कीजिए, because one of my friend, uh, called Fatima was working in that company Epicon. तो हम इन जनरल रिसर्च कर रहे थे कि क्या स्टोरीज आज हम बोल सकते हैं, क्या स्टोरी है जो अब तक नहीं हुई है। एंड then ऐसे ही रिसर्च के दौरान we came across these one two articles की कुछ तो भी एक मैंने न्यूज़पेपर में एक आर्टिकल पढ़ा था कि किसी के साथ में ये कैमरा रिकॉर्डिंग वीडियो कॉल को लेकर एक स्कैम हो गया है। तो then I thought कि इस पे क्या हो सकता है। तो जब हम थोड़ा थोड़ा डीप जाने लगे, फिर आई रिसर्च अबाउट कि एक्चुअल ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पे और फिल्मों में ऐसा कोई शो हुआ है क्या आज तक, because many times हम मिस कर जाते हैं। तो हमने रियलाइज किया कि इस सब्जेक्ट पर अभी तक बॉलीवुड से लेकर अपने पूरे ओटीटी फ्रेटर्निटी में ऐसा कुछ बना नहीं है।
Right,
Then we started digging deep, फिर हमने रिसर्च की, फिर हमने इसके रूट्स ढूंढे कहाँ कहाँ से है। अब हम डायरेक्ट नेम्स नहीं ले सकते थे, इसीलिए हम लोगों ने एक फिक्शनल कहानी बना दी।
right,
but जो भी बात हम कर रहे हैं they are very much inspired with true events. तो, uh, because ऐसा कुछ भी नहीं था प्लेटफॉर्म, किसी प्लेटफॉर्म पे ऐसी कहानी, तो हमें लगा एक नई कहानी बोलना बहुत जरूरी है। और ओटीटी में तो आजकल नई कहानियों का ही, uh, ट्रेंड चला है। आप क्या नया बोल सकते हो, लोगों को कितना सरप्राइज दे सकते हो। तो that's how इस स्टोरी का जन्म हुआ। एंड then फिर रिसर्च करते करते कहानी थोड़ी सी इंटरेस्टिंग बनी गई।
correct. And I really really hope, जैसे कि बहुत सारी चीजें होती हैं जो हम, uh, you know entertainment के माध्यम से जानते हैं, उसके बारे में अवेयर होते हैं। सो थ्रू दिस सीरीज हम इस प्रिवेलेंट, uh, फ्रॉड के बारे में भी जाने, जागरूक हों और ऑब्वियसली अपने आप को बचा भी सकें। Moving on to the next project जो, uh, आने वाला है आपका, भारत का अमृत कलश, one of a kind show. बहुत सारे सिंगिंग रियलिटी शोज हैं, बट स्पेशली फोक सिंगिंग के ऊपर, please share more about it.
यस, तो, uh, बेसिकली this show, uh, Kailash Kher ji जो हैं हमारे, uh, इस शो के महागुरु हैं। इस शो में वो मेन, uh, जज, uh, हैं। ये उन्हीं का कॉन्सेप्ट है और उन्होंने ही, uh, इसको, uh, डेवलप करके दूरदर्शन के साथ एक इसमें बनाया है। और मैं as a show runner, as a, uh, senior creative director और मेरी कंपनी इसको पूरे को एग्जीक्यूट करने में, लाइन प्रोड्यूस करने में, uh, पूरी तरह से आगे है। uh, इसको स-, जब कैलाश जी ने हमें बताया था कि, uh, ऐसा करना है, मेरे साथ गीत करके भी हैं जो मेरे इस शो पे पार्टनर हैं, हम दोनों मिलकर जब हमने ये पूरी कल्पना सुनी थी उनके मुंह से कि हम ऐसा एक शो करना चाह रहे हैं और दूरदर्शन ने इंटरेस्ट दिखाया है, तो हमारे लिए इससे अच्छी बात ही नहीं हुई। क्योंकि आप देखिए ये जो रिस्क है ना, ये कोई इतना बड़ा प्लेटफॉर्म ही ले सकता है। ये हम कोई भी प्राइवेट चैनल इस तरह की रिस्क नहीं लेगा, because everybody wants Bollywood to be involve कहीं ना कहीं से, Bollywood music to be involve.
Correct,
आज हमारे बॉलीवुड में भी बहुत सारे फोक सॉन्ग से इंस्पायर्ड सॉन्ग्स हैं जो चार्ट बस्टर्स बन चुके हैं। अ, हाल ही में जो एनिमल फिल्म का जो गाना है जो सबसे ज्यादा सुपरहिट चल रहा है, it's a very old Punjabi folk song.
right,
उसी गाने के भरोसे फिल्म को कितना माइलेज मिला है। तो ऐसे कई सालों से हम लोग फोक सॉन्ग्स को यूज कर रहे हैं बॉलीवुड में, बट एक्चुअल जो रूट है, एक्चुअल जो गाने का मजा है, जो फोक सॉन्ग्स में क्या था ना, there was no composition composition there was never a keyboard, there was never a guitar, there was never a sitar भी नहीं था। बस जो हाथ में मिला, तबला मिले, टेबल मिले, जो थे वो बजा लेते थे, जो डफ थे अपने आप बना लेते थे कुछ इंस्ट्रूमेंट और उसके साथ बस अपने गा लेते थे। ना तो C minor, C sharp, B flat, लोगों को कुछ नहीं समझता था, क्योंकि वो जमाने में लोग सिर्फ गाते थे अपने मन का प्रेशर हल्का करने के लिए, दुख में गाते थे, सुख में गाते थे, बारिश में गाते थे, खेती करते वक्त गाते थे, कोई मर जाए तो गाते हैं, किसी की शादी में गाते हैं। फोक सॉन्ग की जर्म ही वही है कि आप कहीं भी जाओ, कुछ भी करो, हर चीज में फोक सॉन्ग है।
हम्म।
तो जैसे हमें कैलाश जी ने बोला कि आप लोग हमारे साथ जुड़िए इस, इस शो के अंदर, तो हम बहुत खुशी खुशी जुड़ गए। और फिर जैसे जैसे डीप डाइव करने लगे तो वो शो इतना बड़ा है कि हमने पूरे इंडिया के 36 मतलब स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज मिला के 28 स्टेट्स एंड 8 यूनियन टेरिटरीज में हर जगह ऑडिशंस किए, हर जगह से लोगों को बुलाया, क्योंकि ये कंपटीशन ही है एक स्टेट एक यूनियन टेरिटरी का आपस में।
हाँ।
It's like a state national level competition between different folk songs. तो कंपटीशन एक बहाना है, लेकिन इससे हर एक इंडियन को हर एक रीजन का गाना सुनने मिलेगा। अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, लेह लद्दाख से लेके कन्याकुमारी, ईटानगर, मणिपुर, आप जो बोलेंगे उस स्टेट से एक बंदा आया है, एक बंदी आई है, एक लड़का लड़की कोई आए हैं और उन्होंने अपनी एक पेश की है, और वो जो गाना उन्होंने गाया है और वो जो उन्होंने एक प्रेजेंटेशन है, हमारी म्यूजिक टीम भी बहुत बढ़िया है। हम इसको क्या कर रहे हैं कि ओल्ड फोक सॉन्ग्स को लेकर थोड़ा सा नए म्यूजिक के साथ में मर्ज कर रहे हैं ताकि यूथ का इंटरेस्ट भी बने, क्योंकि यूथ अट्रैक्ट होगा तो वो बातें फैलेगी।
Okay. हम्म।
और आज से 25 साल आगे देखा जाए तो आज जो 18-20 साल का यूथ है वही इस चीज को आगे 25 साल कैरी कर पाएगा।
करेक्ट।
जो लोग 50-55 में उन वो लोग शायद इस लेगेसी को आगे नहीं बढ़ा पाए।
करेक्ट।
इसीलिए पीछे जाना जरूरी है, यंगर एज पे जाना जरूरी है। तो we are trying to create a music which is very very in for youth. जैसे खलासी गाना जिन्हें अभी जो रेज किया, uh, होली रे जो गाना है, कोक स्टूडियो के गाने, इन लोगों ने एक यूथ को अट्रैक्ट किया है। बस they are trying to do that कि ओल्ड फोक सॉन्ग्स को नए पैकेजिंग में, वो कहते हैं ना कि वड़ा पाव की पैकेजिंग बना के बर्गर कर दो उसको, तो शायद लोगों को अच्छा लगता है, खाते नहीं है।
<laughs>
तो ये वो वाली बात है। And it is a fabulous show. हम लोग इतने सरप्राइज्ड हैं to see such great songs and melodies. और हम सबको जब शो बना रहे थे तो हम सबके मन में डर था, यार अलग लैंग्वेज है, नॉर्थ ईस्टर्न लैंग्वेज को एक वेस्ट इंडियन मराठी आदमी क्या समझेगा, साउथ इंडियन लैंग्वेज को एक पंजाबी क्या समझेगा, बांग्ला भाषा को एक हिंदी भाषा वाला क्या समझेगा।
बट मैं आपसे कहूँ अभी तो मैं ज्यादा कुछ शेयर नहीं कर पा रहा हूँ, but I would love to share. जैसे ही हम रिलीज के पास आएंगे शो के, I would definitely like to meet up with you again and definitely share some songs जो आप सुनोगे ना, आपको फर्क ही नहीं पड़ेगा आप कौन सी गाना लैंग्वेज बज रही है। You will be grooved into the song कि आप सिर्फ उसकी मेलोडी बोलते रहोगे और आप हम करते रहोगे and you will play it on loop even though you don't understand the language.
Right, right.
That's the beauty of the music and in our country.
Correct.
तो it we did 29 states का televised audition, which is the most number of auditions for any reality show. इससे पहले किसी रियलिटी 29 स्टेट्स में जाकर ऑडिशन नहीं हुआ है।
Hmm. करेक्ट. अरे ये बड़ा डिफरेंशिएटिंग फैक्टर है एक तो अपने आप में कि हम फोक म्यूजिक के ऊपर फोकस कर रहे हैं जो हमारे देश की एक धरोहर है।
तो बहुत
दूसरा हम हर स्टेट और यूनिट टेरिटरी से जाके you know जो हीरे हैं, जो नगीने हैं, इस तरह के जो गाने गाते हैं उनके हैं। But you very right, music की कोई भाषा ही नहीं होती है, it transcends within you know boundaries भी नहीं होती हैं। सो ये बड़ा एक देखने वाला शो होगा कि किस तरह से हम और म्यूजिक का मजा ले सकते हैं। बट ये डिफिकल्टी लेवल भी जजेस के लिए बहुत हो जाएगी, because किस तरह से you know वो चुनेंगे कि कौन अच्छा है या तो हुआ the जजेस, and if you can share about the parameters of their judging.
Yeah, so there are four, uh, judges overall. There are three gurus and one Mahaguru. जो गुरुज हैं वो हैं देवोजीत साहा, जो सारेगामा के विनर रह चुके हैं कई सालों पहले। आज वो बहुत सीनियर हैं, वो जूरी मेंबर से लेके जजिंग करते हैं। He belongs to Assam, uh, Silchar से हैं वो। फिर हमारी दूसरी जज स्नेहा खानविलकर, जिन्होंने गैंग्स ऑफ वासेपुर का, ओए लकी लकी ओए टाइप की फिल्मों का म्यूजिक किया है, ओ वुमनिया के लिए फेमस है वो। She is one of जज। और उनको, उन्होंने एक पहले शो भी किया था साउंड ट्रिपिंग नाम का, which was very folk related, Punjabi वो टुंग टुंग बाजे जो गाना था, तो she is also very much connected to folk.
हाँ।
Then we have another जज who is called Gayatri Asokan. Gayatri Asokan is very well known ghazal singer from south and, uh, very well known singer, uh, in general from south. तो ये तीन हमारे गुरु हैं जो हमें, uh, बेसिकली जिन जो जज करते हैं और इन अपने तरफ से कुछ ऐसा फीडबैक देते हैं जिससे, uh, जो हमारे पार्टिसिपेंट्स हैं उनको थोड़ा सा और बेटर ये मिले, uh, फीडबैक मिले, सो अगले सॉन्ग में बेटर गाएं। इन तीनों के बाद हमारे जो मेन डिसीजन मेकर हैं वो महागुरु कैलाश जी हैं, because इतने ज्ञानी आदमी हैं, इतना ज्ञान है, इतना रोशनी डालते हैं हर चीज के ऊपर। कैलाश जी के बारे में मतलब मैं तो पहले से बहुत हाईली सोचता था, लेकिन उनके साथ क्लोजली एसोसिएट होके ऐसा लग रहा है कि इतने, अ, अ, इतना ही is not, उनकी एज भी ज्यादा नहीं है और उस एज में जो उनका पकड़ है कंटेंट के ऊपर, फोक की नॉलेज के ऊपर, एस्थेटिक्स के ऊपर, तो वो बहुत ऐड करते हैं वैल्यू। और वो एक तरह से है ना, वो एक ऊपर से है कि यार मैं, मुझे ज्यादा ना आपकी टेक्निकलिटी में नहीं जाना, मुझे सुन के मेरे दिल को छूना चाहिए, गाना सुनने में मजा आना चाहिए, मेरे लिए वो इनफ है।
हम्म।
तो टेक्निकलिटी के लिए गुरु हैं और बाकी एक ओवरऑल डिसीजन, एक ओवरऑल लुक एंड फील और गाने का परफॉर्मेंस कैसा रहा उसके लिए महागुरु है। तो हमारे जो जजेस हैं, they generally जज ऑन the basis कि how, थोड़ा बहुत सुर संभालना जरूरी है, क्योंकि एकदम उस बात को इग्नोर नहीं किया जा सकता, it's singing. But दूसरा जरूरी है कि आप कितने भाव से उस पर्टिकुलर फोक को प्रेजेंट कर रहे हैं, आपका कॉन्फिडेंस कितना है अपने कल्चर को आगे लाने में, आप कितना you know जी जान लगा दे रहे हैं उसे गाने को गाने में।
Right.
तो हम बहुत बार ऐसा होता है कि हम हमारे इसमें ऐसा भी नहीं है कि हम इमीडिएटली लोगों को एलिमिनेट भी कर देते हैं। We give them chances of two to three to four weeks to sustain, and then probably a point comes कि then in chances के बाद में भी अब हमें फिल्टर करना जरूरी है, तो अब कोई एलिमिनेट होगा।
Okay.
तो ऐसा नहीं है कि मतलब हमने कुछ टॉप थर्टी थर्टी फाइव लोगों को लाया है तो उनको पहले दिन ही कर दिया। We have given them chances, थोड़ा सिंगिंग का मौका दिया है।
Hmm.
ऑब्वियसली uh, कंपटीशन है तो लैडर uh, है, धीरे धीरे ऊपर जाएगा, कोई नीचे रह जाएंगे। बट क्या है कि because folk singing show ही अब आया है तो थोड़ा मौका देना बनता है, कुछ चांसेस देने बनते हैं, so that people get that kind of opportunity.
Correct. बहुत ही एक्साइटिंग लग रहा है सुन के।
तो बहुत बढ़िया शो है।
राइट. पर मैं ये जानना चाह रही हूँ that since you said कि बहुत सारे states, I mean all the states, all the union territories से सिंगर्स आ रहे हैं जो इनिशियली ऑब्वियसली अपनी लैंग्वेज, अपने जो फोक सॉन्ग्स है वो गाएंगे, but have you also integrated this also as a point के आप दूसरे स्टेट्स के या दूसरे लैंग्वेज के भी फोक uh, गाएं?
यस यस, और आप यस, सो अभी फॉर्मेट में आगे होगा ऐसा कि आप पहले हम देखेंगे कि वो कौन ऐसे लोग हैं जिन्होंने you know mastery कर ली है। अब हमारे शो में they will there will be a growth because there are music coaches in our team जो हर एक रीजन के लोगों को स्पेसिफिकली म्यूजिक में कोच कर रहे हैं, उनकी सिंगिंग को और बेटर करवा रहे हैं। Because क्या होता है इंडस्ट्री में जब हम जाएंगे या ये सिंगर्स जब इंडस्ट्री में जाएंगे तो हमारी तरह जज करने वाले हर कोई नहीं होगा वहां पर। They will जज मोर ऑन टेक्निकलिटीज और ये सब चीजें, तो वो भी हम धीरे धीरे पॉलिश करने की कोशिश कर रहे हैं।
Right.
तो आप जब एक कंटेस्टेंट को फर्स्ट एपिसोड में देखेंगे और उसको जब ट्वेंटियथ एपिसोड में देखेंगे तो आपको बहुत बड़ा एक चेंज ओवर दिखेगा। तो हम वो चीजें भी कर रहे हैं। जब इनका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा तब then we will try and make them attempt the other language folks also, because that will make a lot of difference. अगर ये जेन्युइनली एक नॉर्थ ईस्टर्न लड़की अगर एक मराठी फोक गा पाए तो इससे बड़ी बात और क्या ही होगी।
In fact that will be the win for the show.
Yes, that will be the bigger win for the show. Yes
Right, right. So Pavan, बहुत ही एक्साइटिंग लग रहा है ये, बट अगर मैं आपके दोनों शोज को देखूं और इसके पहले का भी जो आपका काम है, so I think you one of those people जो इस तरह की कहानियां बनाना चाहते हैं और दिखाना चाहते हैं जिनकी एक सब्सटैंशियल वैल्यू हो, not just in terms of कि वो कितना हिट हो गए, कितने सक्सेसफुल हो गए, but successful in the terms कि you know they could tell a story about something that is prevalent and could maybe एक you know एक असर छोड़ पाए। Is that right?
yes yes yes, that has been my my intention always कि कुछ तो भी मैं जो बनाऊं उसका एक थोड़ा सा क्यों ना हो कहीं ना कहीं इम्पैक्ट हो, या फिर लोग उस बारे में कभी आगे पांच साल बाद भी बात करें तो बोले कि ऐसा कुछ आया था जिससे कुछ फर्क पड़ा था।
लाइफ पे। एंटरटेनमेंट होना बहुत जरूरी है, लेकिन एंटरटेनमेंट के साथ अगर एक छोटा सा मैसेज मिल जाता है या थोड़ा सा कुछ एडिशन हो जाता है, लोगों को थोड़ी बहुत नॉलेज मिल जाती है उसके साथ में, तो it is always very good, it is always helpful. And और ये प्योरली मेरा इंटेंशन है, ये पूरा, पूरा प्योरली मेरा थॉट है ऐसा। सो, uh, या मतलब, uh, मुझे लगता है कि we should have this kind of, uh, thing, खास करके when you do social subjects या फिर आप जब इस तरह के कुछ एक रेवोल्यूशनरी या फिर यू नो पाथ ब्रेकिंग चीज करने जाओ तो वो इम्पैक्ट छोड़ने के लिए बहुत जरूरी है कि एक, एक थोड़ी सी अलग सी कहानी और एक इम्पैक्ट उस पर क्रिएट हो।
Hmm. Correct. And fortunately, अभी, uh, जिस दौर में हम जी रहे हैं, where content once again has become the king. So I think we need more and more creators like you, Pavan.
Yeah.
So keep creating stuff like this, जिससे हम ना सिर्फ entertain हो बल्कि एक impact भी हमारी life पे हो. And on that note, I thank you so much for your time for this interview and wishing you and your team all the good luck for BHARAT KA AMRIT KALASH.
Thank you so much, yaar. Thank you so much for, uh, having me on this. We love to. We'd love to have more of, uh, these kind of things.
Yes, looking forward.
We want more people to learn and get information from us.
Looking forward. Thank you so much.
Thank you. It was lovely. It was lovely talking to you. Thank you.
Pleasure is mine, all mine. Bye.